नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि why it is important to develop leadership skills in school और College. तो दोस्तों आप देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छे अच्छे पॉइंट्स यहाँ पर बताने वाला हूँ। सो बच्चों, आज के ज़माने में लीडरशिप की बहुत ज़्यादा यहाँ पर वैल्यू होती है, क्योंकि अगर हम प्रोफेशनल वर्ल्ड में देखें तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन है और जिस एम्प्लॉय के अंदर लीडरशिप क्वालिटीज रहती है उसको ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत ही हायर हायर रोल्स मिलते रहते हैं और साथ ही उसका प्रमोशन भी बहुत ज़्यादा जल्दी होता है। सो इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो लीडरशिप क्वालिटी है ये हम चाइल्डहुड से ही डेवलप करें और अगर हम स्पेसिफिकली कहें तो स्कूल और कॉलेज से ही हम इस क्वालिटी को यहाँ पर डेवलप करना स्टार्ट कर दें। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या आपको फायदे होते हैं अगर आप इस लीडरशिप क्वालिटी को अर्ली स्टेज में डेवलप कर देते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर ये लीडरशिप क्वालिटी होती क्या है। देखो, लीडरशिप का मतलब होता है to lead from the front, मतलब जो भी आपके टीममेट्स रहेंगे आप उनके सभी डिसीजंस के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम एक क्रिकेट टीम के कैप्टन की बात करें तो वो भी एक लीडर होता है और अगर कभी टीम हारती है तो उसकी पूरी जिम्मेदारी किसको लेनी होती है, क्रिकेट के कैप्टन को लेनी होती है। साथ ही अगर पूरी टीम जीतती है तो भी यहाँ पर कैप्टन का भी नाम रोशन होता है। तो इसका मतलब ये कि जो भी टीममेट्स के डिसीजंस होते हैं, जो भी उनका सुख होता है, दुख होता है, सभी का यहाँ जो मेजर डिसीजन मेकर रहता है वो आपका लीडर रहता है। तो आइए अब हम देखते हैं कि आपको क्या-क्या फायदे होने वाले हैं एक लीडर होने के। तो फर्स्ट पॉइंट है helps develop a sense of responsibility. So अगर आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज रहेगी और अगर आपने पहले कभी एक लीडर का रोल अदा किया है स्कूल या College में, तो डेफिनेटली आपके अंदर एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आने वाली है। और कैसे आप लीडरशिप की अपॉर्चुनिटीज़ को हंट कर सकते हैं, देखिए स्कूल्स और College में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है एज ए लीडर उभरने की। आप देखते होंगे आपके College में फेस्ट होते हैं, then schools में हम देखें तो वहाँ पर एनुअल फंक्शन होते हैं, बहुत सारे फंक्शंस को ऑर्गेनाइज करवाया जाता है। Then साथ ही यहाँ पर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, असाइनमेंट्स दिए जाते हैं जो कि आपको टीम में करने होते हैं, ग्रुप में करने होते हैं। और अगर वहाँ पर आप थोड़ा सा इनिशिएटिव लेते हो तो डेफिनेटली वहाँ से आप अपनी लीडरशिप वाली क्वालिटी को डेवलप कर सकते हो। और आपको भी पता है यार, जब हम असाइनमेंट करते हैं, टीम प्रोजेक्ट करते हैं, तो वहाँ पर कभी ना कभी कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं दो लोगों के व्यूज़ में। तो अगर आप वहाँ पर उभरते हैं और उन कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करते हैं तो डेफिनेटली वहाँ पर आप एक लीडर की तरह उभरेंगे और यहाँ से आपके अंदर एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आएगी जो कि आगे चलकर आपको बहुत ज़्यादा काम में आने वाली है। सेकेंड पॉइंट है हेल्प्स बिल्ड कॉन्फिडेंस। तो जब आप स्कूल या College में एज ए लीडर कहीं पर उभरते हैं और अपनी लीडरशिप से आप किसी भी टूर्नामेंट को जीत लेते हैं, कोई प्रोजेक्ट को, टीम वर्क को बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर देते हैं, तो यहाँ से आपको एक कॉन्फिडेंस मिलता है, आपको यहाँ से एक सेल्फ बिलीफ मिलता है, आपकी सेल्फ एस्टीम इंक्रीज होती है। और जब अगर ये सारी चीज़ें इंक्रीज होती है तो डेफिनेटली जब आप कंपनी में जाते हैं, जब आप वहाँ पर काम करते हो, तो वहाँ पर भी आपका कॉन्फिडेंस एकदम हाई रहता है। और वहाँ पर भी अगर बाई चांस कोई लीडरशिप रोल आपको ऑफर होता है तो आप बहुत ही अच्छे से उसको निभा भी पाते हो। और साथ ही यार आपको एक प्रैक्टिस भी रहती है उस सारे फेम की और उस सारी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ की, सारे प्रेशर्स को हैंडल करने की, और उसका आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है आपकी प्रोफेशनल लाइफ में। नेक्स्ट पॉइंट है helps you build a network. So अगर आप एक लीडर होते हो तो वहाँ से आपका एक अच्छा सा नेटवर्क बनता है। और बच्चों ये जो नेटवर्क रहता है ना, बहुत ज़्यादा काम पड़ता है आपकी प्रोफेशनल लाइफ में, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है, छोटा मोटा टास्क आपको किसी न किसी से करवाना पड़ता है। और जब आप उस छोटे मोटे टास्क को किसी से करवाने जाते हो तो अगर आपकी पहचान होती है तो बहुत आसानी से काम हो जाता है, और बाई चांस पहचान नहीं होती है तो फिर वहाँ पर बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। और नेटवर्क आप बिल्ड कैसे कर सकते हैं, क्योंकि जब आप स्कूल में रहते हैं, College में रहते हैं, तो बहुत सारे सीनियर से, जूनियर से आपका इंटरेक्शन होता है। और बच्चों जो इंटरेक्शन होता है सबसे ज़्यादा किसका होता है, जो लीडर होता है। फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा, अगर आपको कोई हाउस कैप्टन है, फॉर एग्जांपल कोई से पर्टिकुलर हाउस की मीटिंग हो रही है स्पोर्ट्स डे के पहले, तो वहाँ पर वो हाउस कैप्टन क्या करेगा, सभी लोगों से इंटरेक्ट करेगा, टीचर से भी, सारे जूनियर से भी, अगर कोई सीनियर है तो उनसे भी। और वहाँ पर क्या होगा, फिर उसका जो इंटरेक्शन होगा वहाँ से उसका एक नेटवर्क बिल्ड होगा और उस नेटवर्क को अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी यूज कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है sharpen your problem solving skills. तो आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्व करने की स्किल्स है वो बहुत ज़्यादा शार्प होने वाली है, क्योंकि एज अ लीडर बहुत सारे ग्रीवेंसेस आपके सामने आने वाले हैं कि सर मेरा ये तकलीफ आ गई, सर मेरे को ये तकलीफ आ गई, सर इस कॉन्फ्लिक्ट को कैसे रिजॉल्व किया जाए। सो आपको बहुत पहले से ही प्रैक्टिस रहेगी यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करने की और उसके इनोवेटिव इनोवेटिव सॉल्यूशंस देने की। तो इससे क्या होगा, जो आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स है बहुत ही ज़्यादा शार्प हो जाएगी स्कूल और College के दौरान ही। और जैसे आप किसी भी कंपनी में प्लेस होंगे और वहाँ पर एज एन एम्प्लॉय काम करेंगे तो उस ऑर्गेनाइजेशन को भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट पहुँचाने वाले हैं, क्योंकि जो आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है वो पहले से ही बहुत ही अच्छी है। नेक्स्ट पॉइंट है a leader must be able to inspire. तो यार एक लीडर एक ऐसी शख्सियत होती है, एक ऐसी पर्सनालिटी होती है जो कि अपने सभी फॉलोअर्स को इंस्पायर करती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें A P J Abdul Kalam sir की, जो कि यहाँ पर एक बहुत ही महान लीडर थे, he was also the eleventh president of India. So eleventh president India होने के नाते उन्होंने मिलियंस ऑफ माइंड को यहाँ पर इन्फ्लुएंस किया था, उसको इंस्पायर किया था। सो बिल्कुल एक लीडर के अंदर भी यही क्वालिटी रहती है कि वो सभी लोगों को इंस्पायर करता है। और डेफिनेटली uh, अगर आपके अंदर ये क्वालिटीज़ स्कूल और College से बिल्ड हो जाती है, फॉर एग्जांपल आप किसी College के क्लब के डायरेक्टर हैं, आप किसी स्कूल में कोई छोटा मोटा क्लब है उसके डायरेक्टर हैं, तो वहाँ से क्या होगा, बहुत सारा इंटरेक्शन आपका बढ़ेगा और एज ए लीडर आप वहाँ पर उभरेंगे और लोगों को इंस्पायर करेंगे। सो डेफिनेटली ये वाली चीज़ आपके काम में आने वाली है आपके प्रोफेशनल लाइफ में भी। नेक्स्ट और स्ट्रॉन्ग पॉइंट है एम्पावर your resume. तो अगर आपने कभी लीडरशिप रोल्स को प्ले किया होगा अपनी लाइफ में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में, सो डेफिनेटली यहाँ से क्या होगा, यहाँ से जो आपका रेज्यूमे है वो भी बहुत ज़्यादा एम्पावर होगा। और मतलब फिर जब भी आप किसी कंपनी में जाओगे उस रेज्यूमे को लेकर, तो वहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी। लास्ट पॉइंट है become familiar with being recognise. तो यार अगर आपको कंपनी में जाते ही for example direct leadership role मिल जाता है और अगर आपने कभी पहले उस चीज़ को प्रैक्टिस नहीं किया तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है।
लेकिन अगर आपने पहले ही लीडरशिप रोल्स को प्ले कर रखा है तो फिर आपको पता है कि कैसे आपको प्रेशर हैंडल करना है, कैसे आपको अपने सीनियर और जूनियर के रिलेशन को मैनेज करना है, कैसे आपको उनको इंस्पायर करना है, तो सारी चीज़ें आपको पता होगी और फिर आप आराम से प्रोफेशनल लाइफ में लीडरशिप रोल्स को प्ले कर पाएंगे। Unacademy पर कई सारे बैच कोर्सेज भी आपके लिए अब लॉन्च हो रहे हैं और ये स्टार्ट हो चुके हैं फिफ्थ ऑफ अप्रैल 2021 से और यहाँ पर आप इन बैचेस की मदद से क्रैक कर पाएंगे बोर्ड एग्जाम 2022। ये हर एक सब्जेक्ट्स के लिए यहाँ पर लॉन्च हो रहे हैं, जैसे कॉमर्स के लिए जहाँ पर इंडिया की टॉप फैकल्टीज़ आपको यहाँ पर पढ़ाने वाली है। Then उसके बाद आपके पास ह्यूमैनिटीज़ के लिए भी ये यहाँ पर बैच स्टार्ट होने वाले हैं, जहाँ पर आपको हर एक प्रकार के सब्जेक्ट्स यहाँ पर कवर करवाए जाएंगे, कंप्लीट सिलेबस को यहाँ पर डील किया जाएगा और ये जो ड्यूरेशन रहेगा वो 10 महीने का रहेगा, मतलब आराम से अगली बोर्ड एग्जामिनेशन तक आपका कंप्लीट सिलेबस यहाँ पर कवर हो जाएगा। साथ ही साइंस के लिए भी यहाँ पर एक बैच स्टार्ट हो रहा है, तो हर एक स्ट्रीम के लिए यहाँ पर बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। तो एक बार जल्दी से आप इसको Unacademy पर चेकआउट कर लीजिएगा और अगर आप इनमें एनरोल करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं हमारा कोड APSIRLIVE, जहाँ पर से आपको 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा अपने Unacademy प्लस के Subscription पर। तो Unacademy पर आप सभी बच्चों के लिए एक बहुत ही अच्छा फीचर यहाँ पर आया है और वो फीचर का नाम है आस्क ए डाउट फीचर। दोस्तों यहाँ पर आप इस आस्क ए डाउट फीचर को यूज़ कर सकते हैं और इसके अंदर आप अनलिमिटेड डाउट्स को फ्री में इंडिया की टॉप फैकल्टी से यहाँ पर पूछ सकते हैं। आप कितने भी डाउट किसी भी टाइम पर यहाँ पर पूछ सकते हैं, आपको एग्जैक्ट यहाँ पर उसका सॉल्यूशन मिलने वाला है और ये जो सॉल्यूशन रहेगा वो एकदम एक्यूरेट भी रहेगा। तो अब आप अपने किसी भी टाइम पर अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर कैसे आपको डाउट पूछना है मैं आपको बता देता हूँ। तो डाउट पूछना बहुत ही यहाँ पर आसान है और जैसे आप Unacademy का एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन करेंगे तो आपको आस्क ए डाउट नाम का एक वहाँ पर ऑप्शन दिखेगा। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपसे पूछा जाएगा एक पिक्चर वहाँ पर डालने के लिए। तो जो भी आपको डाउट आता है बस आपको अपनी बुक में उस क्वेश्चन को यहाँ पर उसका फ़ोटो खींचना है और then आपको उसको अपलोड कर देना है। Then वहाँ पर आपको उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को भी सिलेक्ट करना होगा। फॉर एग्जाम्पल आप इस वाले क्वेश्चन को यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहते हैं तो उसको आप सिलेक्ट कर दीजिएगा एंड then आपको वहाँ पर चूज़ करना पड़ेगा कि ये कौन से सब्जेक्ट का क्वेश्चन है। फॉर एग्जाम्पल अगर ये मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है तो आपको वहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा और आपको वहाँ पर मैथ्स को चूज़ करना होगा। फिर आपको थोड़ी देर में वहाँ पर सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो ज़रूर से आप इस फीचर को यूज़ कीजिएगा। और दोस्तों आप अगर वहाँ पर कोई आपसे कोड मांगता है तो आप ये वाला कोड वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं जो कि APSIRLIVE। आप इस वीडियो को Unacademy Aarogya पर देख रहे हैं और Unacademy एक ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है। आप Unacademy पर सीबीएसई एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड वे में। इसके लिए आपको एक प्लस Subscription लेना होगा।
आजकल Unacademy ने अपने प्लेटफॉर्म पर एक आइकॉनिक प्लान भी इंट्रोड्यूस किया है जिसके अंदर आप पर्सनल मेंटरशिप ले सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको पेरेंट टीचर कनेक्ट भी मिल जाएगा और यहाँ पर आपको स्टडी प्लानर भी मिलेगा जिससे आप और भी बेहतर वे में अपनी पूरी तैयारी को कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक प्लस का Subscription नहीं लिया है तो आप यूज़ कर सकते हैं कोड APSIRLIVE को और इससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा Unacademy प्लस के Subscription को लेने पर। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि यार आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपके कोई भी डाउट्स हों, सवाल या सुझाव हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इसमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।